नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। बिहार में सत्ता के परिवर्तन के बाद तीसरे सीट पर उपचुनाव हो रहा है। मोकामा और गोपालगंज के परिणामों से राजनीतिक पंडितों को शायद कुछ ज्यादा समझ में नहीं आया, इसलिए सबकी नजर kurhani के रण पर जाकर टिकी हुई है। और mukesh sahani के साथ ओवैसी की पार्टी एआईएमआईएम ने यहां के चुनाव को बेहद ही रोचक बना दिया है। लेकिन उस रोचक मुकाबले में नया मोड़ तब आया जब भूमिहार-ब्राह्मण सामाजिक फ्रंट के नेताओं ने mukesh sahani की पार्टी VIP के उम्मीदवार Nilabh Kumar को समर्थन देने का पिछले दिनों प्रेस वार्ता करके ऐलान कर दिया। आपको बताएं कि इस बार kurhani की लड़ाई में चार प्रमुख दल चुनाव लड़ रहे हैं, बीजेपी, साथ ही साथ जेडीयू, mukesh sahani की पार्टी VIP और ओवैसी की पार्टी एआईएमआईएम। इसके अलावा निर्दलियों ने भी यहां पर ताल ठोक रखी है। लेकिन इन चार राजनीतिक पार्टियों में ही पूरा समीकरण बनते और बिगड़ते नजर आ रहा है। सबसे ज्यादा चुनौती बीजेपी के सामने खड़ी है, क्योंकि mukesh sahani ने यहां पर भूमिहार को टिकट देकर एक नया दांव चला और भूमिहार वोट बैंक बीजेपी अपना मानती है, यानी सेंधमारी की डर लगी हुई है। लेकिन पिछले दिन जो भूमिहार-ब्राह्मण सामाजिक फ्रंट के नेताओं के तरफ से प्रेस वार्ता करके Nilabh Kumar, जो कि VIP के उम्मीदवार हैं, उनको समर्थन देने का ऐलान किया गया, उसके बाद बीजेपी के नीचे से जमीन ही खिसक गई और उसे लगा कि शायद ये मुकाबला ही वो हार ना जाए या मुकाबले से बाहर ना हो जाए, इसलिए उसने अपने सबसे वरिष्ठ नेता और मुजफ्फरपुर से कई बार विधायक रहे पूर्व मंत्री suresh sharma को आगे कर दिया है। suresh sharma के बारे में बताएं कि पिछला बार 2020 का चुनाव वो हार गए, लेकिन बोचहां में हाल ही में जो उपचुनाव हुआ था उसमें उनकी नाराजगी की बात सामने आई थी और कहा यह भी जाता है कि उनकी नाराजगी के कारण ही बीजेपी बोचहां लगभग सैंतीस हजार वोटों से हार गई। इस बार बीजेपी ने suresh sharma को मनाकर किसी तरह अपने पक्ष में किया और चुनाव प्रचार भी करवा रही है। लेकिन भूमिहार-ब्राह्मण सामाजिक फ्रंट के प्रदेश अध्यक्ष suresh sharma, जो पिछला प्रेस वार्ता हुआ था उसमें शामिल नहीं हुए थे, लेकिन उनके और अधिकारियों ने यह घोषणा किया कि जो उन्हें सम्मान देगा वो उसी के साथ जाएंगे और Nilabh Kumar के समर्थन का ऐलान किया। उस प्रेस वार्ता में पूर्व मंत्री अजीत कुमार भी थे, साथ ही साथ बीजेपी के पूर्व विधायक चोकर बाबा भी थे और उनके द्वारा ये घोषणा किया गया था। उसके बाद बीजेपी को समझ नहीं आ रहा था क्या करे क्या नहीं करे। लेकिन अब देखिए, भूमिहार ब्राह्मण सामाजिक फ्रंट के प्रदेश अध्यक्ष suresh sharma मीडिया के सामने आए हैं और उन्होंने कहा है कि पिछले दिनों उनके फ्रंट के तरफ से जो प्रेस वार्ता करके ऐलान किया गया था उसका कोई औचित्य नहीं है और वो आधिकारिक ऐलान नहीं था, क्योंकि ना तो वो उस प्रेस वार्ता में शामिल थे और ना ही कोई जिला अध्यक्ष उस प्रेस वार्ता में शामिल था। और ऐसे लोगों पर जिन्होंने ऐलान किया था VIP के उम्मीदवार को समर्थन देने का, उन पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। suresh sharma का यह भी मानना है कि एक सिंडिकेट चल रहा है बीजेपी के विरोध में और तमाम भूमिहार ब्राह्मण जो समुदाय है उनको भ्रमित करने की कोशिश की जा रही है और कहीं ना कहीं उन्होंने बिना नाम लिए नीतीश कुमार की ओर इशारा किया कि उन्हीं के इशारे पर यह सारा खेल किया गया है, क्योंकि तमाम जो फ्रंट के अधिकारियों ने ऐलान किया था वो कभी ना कभी बीजेपी के बागी रहे हैं और अभी भी वो बीजेपी से दूर ही नजर आए हैं। ऐसे में suresh sharma का ये प्रेस वार्ता kurhani के उपचुनाव में बीजेपी को कितना फायदा पहुंचा पाएगा ये तो देखने वाली बात है, लेकिन बीजेपी के लिए समस्या बहुत गहरी है, क्योंकि kurhani में सबसे ज्यादा वोट बैंक भूमिहारों का है, 40 से 45 हजार। अगर पोलिंग का 50% भी Nilabh Kumar के समर्थन में चला जाता है तो फिर बीजेपी के लिए इस सीट पर समस्या खड़ी हो जाएगी। और बोचहां की गलती इस बार kurhani में ना हो, इसलिए बीजेपी फूंक फूंक कर कदम आगे बढ़ा रही है और भूमिहार वोटरों को एकजुट करने के लिए अब पूर्व मंत्री suresh sharma को आगे कर दिया है, जो कि भूमिहार ब्राह्मण समाज के फ्रंट के प्रदेश अध्यक्ष भी हैं। उन्होंने कहा है कि जो भी अधिकारी उस दौरान प्रेस वार्ता में शामिल थे उन पर कार्रवाई की जाएगी। और उन्होंने ये भी कहा कि kurhani की लड़ाई त्रिकोणीय नहीं है और ना ही चतुष्कोणीय है, यहाँ पर आमने सामने की लड़ाई है, बीजेपी बनाम महागठबंधन, और उसमें पलड़ा बीजेपी का भारी है। अब देखिए, बीजेपी के नेता हैं तो पक्ष में दावे तो करेंगे, लेकिन उनके दावे कितने सही साबित होंगे ये तो जब 5 दिसंबर को चुनाव होगा और 8 दिसंबर को परिणाम आएंगे तो बेहतर तरीके से पता चल जाएगा। लेकिन बीजेपी के लिए समस्या kurhani में VIP ने जरूर खड़ा कर दी है। अब देखना यह है उसका नुकसान बीजेपी को कितना उठाना पड़ता है। अब बन रहिए Live Bihar के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।